आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं 4 बजे की 4 बड़ी खबरें। तो रुक करते हैं पहली बड़ी खबर की तरफ। खबर सितारगंज से है, जहां खटीमा रोड पर निजी स्कूल में बीते 7 दिसंबर को वैक्सीनेशन के लिए पहुंची स्वास्थ्य विभाग की टीम ने स्कूल में 155 बच्चों के सैंपल लिए थे, जिनमें से 55 बच्चों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने के बाद स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया। तो सितारगंज से ये बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां 55 बच्चे एक साथ कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग की जो टीम थी वो वैक्सीनेशन के लिए स्कूल में गई थी, जहां 155 बच्चों के सैंपल लिए गए थे, जिसमें से 55 बच्चे पॉजिटिव पाए गए हैं। और लगातार कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए ही सरकार ने 10वीं तक के स्कूल कॉलेजों को बंद कर दिया है, बड़े विद्यालयों को भी बंद कर दिया गया, मतलब बंद कर दिए गए सारे स्कूल कॉलेज, ताकि बच्चे घर पर रहे, सुरक्षित रहे, लेकिन उनका जो वैक्सीनेशन है 15+ का वो सुचारू रूप से चलता रहेगा। बच्चों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए एक बार फिर स्कूल बंद कर दिए गए। लेकिन जब बात आई सितारगंज की, तो वहां 7 तारीख को यानी 7 दिसंबर को जो सैंपल लिए गए थे उसमें ये बात सामने आई है कि 155 बच्चों को सैंपल लिए गए थे और 55 बच्चे की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। राजधानी के 9 विधानसभा क्षेत्रों में मतदाताओं की संख्या के अनुपात में अब 108 पोलिंग बूथ बढ़ाने जा रहे हैं। जिला प्रशासन के प्रस्ताव के मुताबिक अब 4018 पोलिंग बूथों की जगह 4126 पोलिंग बूथ बढ़ाए जाएंगे, यानी कि बूथों की संख्या बढ़ाई जा रही है ताकि मतदान की जो समय सीमा बढ़ाई गई है उससे भी फायदा हो। और साथ ही अब इस बार ये नई चीज हो रही है कि जो संख्या थी पोलिंग बूथों की वो बढ़ा दी गई है। पिछली बार 1 घंटे की समय सीमा ज्यादा दी गई थी पिछले चुनाव में, लेकिन इस बार के चुनाव में जो पोलिंग बूथ है, मतदान कराया जाएगा जहां पे, उनकी संख्या बढ़ा दी गई है ताकि जो सुचारू रूप से कोविड के बीच में मतदान कराया जा सके, कोरोना के प्रोटोकॉल का पालन भी कराया जा सके, दूरी बनी रहे और धीरे धीरे अगर मतदान होते हैं तो उसमें भी कोई दिक्कत ना हो, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ कोरोना का प्रोटोकॉल के साथ हो सके। तो बूथ की व्यवस्था बनाई गई है, ज्यादा से ज्यादा बूथ बनाए गए हैं। 4018 से अब 4126 बूथ कर दिए गए, यानी कि अच्छी खासी संख्या में बूथों को बढ़ाया गया है ताकि मतदान में कोई दिक्कत ना आए। और कोरोना काल है, क्योंकि इसको लेके चुनाव आयोग ने बैठक भी करी थी सभी दलों के बीच। जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ रहे थे उसको देखते हुए अहम बैठक भी करी गई थी कि क्या चुनावों को निर्धारित समय पे करना है या टालना है, लेकिन उसके बाद निर्धारित समय पे ही चुनाव कराने की बात सामने आई। तो अब ये बड़ा फैसला लिया गया। इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, बड़ा फैसला लिया गया है, 4018 पोलिंग बूथों की जगह अब 4126 पोलिंग बूथ बनाए जा रहे हैं ताकि आराम से मतदान हो सके कोरोना काल में भी। तो कितना बड़ा कदम है और कितना सही है?
जी, आपको बता दें कि लखनऊ की 9 विधानसभा सीटों पे अब तक 1526 मतदान केंद्र बनाए गए हैं और इन 1526 मतदान केंद्रों की बात करें तो टोटल जो पोलिंग बूथ है उसको 4018 रखी गई है। और जनसंख्या के मामले में जो यहाँ के मुख्य जिला चुनाव अधिकारी हैं, जो अभिषेक प्रकाश को रखा गया है चुनाव आयोग के द्वारा, उन्होंने चुनाव आयोग से आग्रह किया है कि यहाँ पे 108 सीटों को बढ़ा दी जाए और 108 सीटों को बढ़ा दी जाएगी तो टोटल 4126 पोलिंग बूथ हो जाएंगे। और आपको बताना चाहेंगे कि लखनऊ के जो 9 विधानसभाएं हैं इस पे 23 फरवरी को चुनाव होने हैं और कोविड के पूरे इंतजामात कर दिए गए हैं। अभिषेक प्रकाश के द्वारा बताया गया है कि कोविड प्रोटोकॉल का पूरा ख्याल रखा जाएगा और साथ ही साथ सोशल डिस्टेंसिंग का और मास्क सैनिटाइजेशन का भी कार्यक्रम रखा जाएगा।
जी, जिस तरह से विभांशु से पहले भी चुनाव हुए हैं कोरोना काल में, उसमें क्या कुछ सहूलियतें दी गई थी?
जी, आपको बता दें शिखा कि अब तक जहां भी चुनाव हुए हैं वहां पे इस तरह के कदम उठाए गए हैं। एक पोलिंग बूथ पे 1250 वोटर्स की वोटिंग होगी। और वहीं अगर बात करें तो इस बार के चुनाव में कुछ अलग देखने को मिल रहा है। वो अलग बात यह है कि जो दिव्यांगजन है और जो बुजुर्ग हैं, इन लोगों का जो सीनियर सिटीजन है, इनको पोस्टल बैलेट के द्वारा चुनाव आयोग उनका चुनाव में उनका हिस्सा लेगी।
जी, इससे पहले जिस तरह से 1 घंटे की समय सीमा बढ़ाई गई थी, क्या इस बार भी इसी तरह से देखने को मिलेगा?
जी, इस बार उत्तर प्रदेश समेत जो 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं उसमें 1 घंटे का समय सीमा बढ़ा दिया गया है और साथ ही साथ पोलिंग बूथों की संख्या बढ़ा दी गई है। और जनसंख्या के हिसाब से जो लखनऊ की 9 विधानसभा सीटें हैं इस पे भी पोलिंग स्टेशन को बढ़ाने का जो यहाँ के जिला चुनाव आयोग के अधिकारी हैं उन्होंने आग्रह किया है और जल्द ही इस पर जो मुख्य चुनाव आयोग है उनके तरफ से मुहर भी लग सकता है।
जी, जिन लोगों का वोटर आईडी बनना था क्या वो बन चुका है और जो तैयारियां थी वो पूरी हो चुकी हैं?
जी, जल्द ही वोटर लिस्ट जारी हो जाएगी। जिनके नए नाम जुड़े हैं उनकी भी सूची आ जाएगी। और दिसंबर के आखिरी महीने में वोटर लिस्ट की जो संख्या बढ़ाई गई उसके द्वारा ब्लॉकों और तमाम जगहों पे और ऑनलाइन माध्यमों से नए वोटरों को जोड़ने की प्रक्रिया शुरू की गई थी, जिसमें तमाम लोग जुड़े। खासकर महिलाओं की अगर बात की जाए तो इस बार 1000 पर लगभग 882 महिला वोटर बढ़ी हैं और ये लगभग इस समय 30 वोटरों का बढ़ा, पिछली बार के अनुमान से 30 वोटर बढ़े हैं महिलाओं में। वहीं नए वोटर्स की भी संख्या बढ़ी है। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे। तो कोरोना काल में चुनाव कराए जा रहे हैं और इसके मद्देनजर जो मतदान बूथ है उसकी संख्या बढ़ाई गई है ताकि लोगों को असुविधा का सामना न करना पड़े, भीड़ भाड़ से लोग बच सके। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। खबर अलीगढ़ से है, जहां थाना सिविल लाइन के सिटी सेंट्रल मॉल में मॉल के सफाई कर्मी और गार्ड के बीच हुए झड़प में गार्ड ने फायरिंग कर दी, जिसमें सफाई कर्मचारी की मौत हो गई। सफाई कर्मचारी की मौत के बाद आरोपी गार्ड मौके से फरार हो गया, जिसके बाद भारी संख्या में सफाई कर्मचारियों ने सिटी सेंटर मॉल पहुंचकर जमकर तोड़फोड़ की, जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर भारी पुलिस फोर्स तैनात की गई। जबकि सफाई कर्मी की हत्या की सूचना मिलते ही मृतक के भाई ने 5वीं मंजिल से कूदकर अपनी जान देने की कोशिश की, जिसको स्थानीय लोगों ने बचाया। तो अलीगढ़ से ये खबर सामने आ रही है। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितेश जुड़ चुके हैं अलीगढ़ से। नितेश, क्या कुछ जानकारी है, किस वजह से ये मारपीट हुई और हत्या की गई?
हेलो
जी नितेश, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी बताएं।
जी नितेश, क्या है पूरा मामला? ये जो सिटी सेंटर का मामला सामने आया है, इसके पीछे क्या वजह रही?
दरअसल ये पूरा मामला अलीगढ़ के अति व्यस्त इलाकों में से एक थाना सिविल लाइन का है, जहां पर एक गार्ड द्वारा कार्यकर्ता सिटी सेंटर के कार्यकर्ता गार्ड द्वारा एक कर्मचारी को गोली मारने का आया है और उसकी मौके पर मौत हो गई है।
जी, इस मौत के बाद परिजनों का क्या कहना है और जिस तरह से उनके भाई ने प्रदर्शन किया है और 5वीं मंजिल से जान देने की कोशिश की है, इसके बारे में भी जानकारी चाहेंगे।
मैं आपको बता दूं कि उनके जैसे परिजनों को ये पता लगा कि उसके घर के सदस्य की मौत हो गई है, उन्होंने हंगामा इतना बढ़ गया, इतना बढ़ गया हंगामा, लगातार वहां पे हजारों आदमी इकट्ठे हो गए और लगातार पथराव होना शुरू हो गया। सिटी सेंटर में घुस गए अंदर, आप कैमरे के माध्यम से देख सकते हैं, वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं, लगातार शीशों को तोड़ना शुरू हो गया, पथराव शुरू हो गया। पुलिस और प्रशासन मौके पर मौजूद थी बहुत ज्यादा और हजारों के तादाद में पब्लिक इकट्ठी हो गई और उनके परिजनों का मांग है 50 लाख रुपए की मांग और एक सरकारी नौकरी और 5 लाख रुपए नगद अभी चाहिए, ये मांग थी उनकी।
जी जी, तो क्या मांग को ही पूरा करवाने के लिए जो सफाई कर्मचारी का मृतक का भाई था वो 5वीं मंजिल पे चढ़ गया था जान देने के लिए?
मृतक का भाई का कहना यह था कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे एक न्याय चाहिए, मेरे भाई की मौत हुई है और लगातार उसको कुछ लोगों ने बचा लिया, नहीं तो वो पांचवी मंजिल से अपनी जान देना चाह रहा था।
जी, तो गार्ड के ऊपर क्या कुछ एक्शन लिया गया है पुलिस द्वारा जिसने फायरिंग करी थी?
प्रशासन द्वारा गार्ड को पकड़ लिया गया है और उसको जेल भेज दिया गया है।
जी, अब पुलिस ने किन धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया है, क्या कुछ जानकारी है आपके पास नितेश?
अभी इस बात की अभी पुष्टि नहीं की है, प्रशासन द्वारा कोई पुष्टि नहीं की गई है और जैसी पता लगती है आपको आगे बताया जाएगा।
जी नितेश, हम ये भी जानना चाहेंगे कि आखिर जो ये दोनों के बीच, गार्ड और सफाई कर्मी के बीच झगड़ा हुआ था, उसकी वजह क्या थी, मुख्य वजह क्या थी?
एक मामूली विवाद था, हल्का फुल्का मामूली विवाद था और इसको लेकर गार्ड ने अपने लाइसेंसी बंदूक से उसको फायर कर दिया और उसकी जिला अस्पताल ले जाते वक्त उसकी मौत हो गई।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितेश जुड़े थे। तो अलीगढ़ से एक खबर सामने आई है जहां पे गार्ड सफाई कर्मी के बीच, एक मॉल के गार्ड सफाई कर्मी के बीच जरा सी नोकझोंक में गार्ड ने गोली मार दी सफाई कर्मचारी को, जिसकी मौके पर ही मौत हो गई। जिसके बाद मृतक के परिजनों का बुरा हाल है और भाई आक्रोशित हो गया, जिसके बाद वो न्याय की मांग के लिए 5वीं मंजिल पर चढ़ गया और न्याय की मांग करने लगा। वहीं परिजनों का ये भी कहना है कि उन्हें न्याय चाहिए और न्याय के साथ साथ सरकारी नौकरी की भी मांग की गई है। जैसा कि हमारे संवाददाता ने बताया, अलीगढ़ से एक खबर सामने आ रही है जहां जरा सी नोकझोंक में जरा सी बात को लेकर ही गोली चल गई और एक व्यक्ति की मौत हो गई। हालांकि पुलिस ने इस पर एक्शन लिया है और गार्ड को हिरासत में ले लिया है। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। ओमिक्रोन के बढ़ते खतरे के बीच देश भर में आज से फ्रंटलाइन वर्कर्स के साथ गंभीर बीमारी से ग्रस्त 60 साल से ऊपर के बुजुर्गों को कोरोना वैक्सीन की प्रिकॉशन डोज दी गई है। इसी कड़ी में बलिया के जिलाधिकारी ने आज बूस्टर डोज लगवाने के साथ जनता से वैक्सीन लगवाने की अपील भी की है। तो आज से बूस्टर डोज देना शुरू हो गया है, यानी कि जो लोग 9 महीने से ज्यादा समय हो गया जिन्हें दोनों डोज ले चुके हैं वैक्सीन की, तो वो अब बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। जिनकी उम्र 60 साल से ज्यादा है, 9 महीने पूरे हो चुके हैं वैक्सीनेशन के, जिन्होंने वैक्सीन का दोनों डोज लगवा लिया है और जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको ये बूस्टर डोज मिल सकती है। और कल से ही रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी और बता दें कि कलेक्ट्रेट सभागार में कैंप लगाया गया था वैक्सीनेशन के लिए, बूस्टर डोज के लिए। बलिया के जिलाधिकारी ने भी बूस्टर डोज लगवाया है और साथ ही साथ जनता से अपील भी की है कि वो ज्यादा से ज्यादा और जल्द से जल्द वैक्सीनेट हो जाए, ताकि जल्दी से सारी आबादी वैक्सीनेट हो जाए और पूरे देश के ऊपर जो कोरोना का खतरा है वो कम हो सके।
तो बलिया से ये खबर सामने आई है, जहां पे अलग ही अंदाज में बूस्टर डोज लगवाते हुए नजर आए हैं जिलाधिकारी और अलग ही तरीके से उन्होंने अपील भी की है जनता से, ताकि जनता भी जल्द से जल्द वैक्सीनेट हो जाए और कोरोना जैसी बीमारी को हरा सके। हम ये देख रहे हैं इस वक्त जो हालात है, जितनी तेजी से कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं वो हमें दूसरी लहर की याद दिला रहे हैं। कितनी तेजी से दूसरी लहर में भी कोरोना के मामले बढ़े थे, लेकिन दूसरी लहर में और अब के समय में अंतर ये है कि हम ज्यादा से ज्यादा, यानी कि जो देश की जनसंख्या है वो ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेट है, जिसकी वजह से कोई गंभीर स्थिति नहीं पैदा हुई है देश में। और राहत भरी खबर ये है कि जो कोरोना वो कमजोर पड़ता हुआ नजर आ रहा है, कोरोना के जो सिम्टम्स हैं वो भी कम पता चल रहे हैं, लेकिन लोग अब जो पहले की तुलना में जो गंभीरता देखने को मिलती थी कोरोना की वो कम हो चुकी है। तो वैक्सीनेशन की वजह से लोगों में इम्यूनिटी डेवलप हुई है, इम्यूनिटी की वजह से ही लोग अब स्वस्थ हैं और जल्द से जल्द ठीक भी हो रहे हैं। कोरोना से संक्रमित होने के बाद आराम से कोरोना को हरा दे रहे हैं। तो जिलाधिकारी ने भी अपील की है कि लोग वैक्सीनेट हों। अब बलिया से इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अखिलेश कुमार जुड़ चुके हैं। अखिलेश, किस तरह से लोगों को प्रेरित करते हुए नजर आए जिलाधिकारी, क्या कुछ जानकारी आपके पास?
आपको बता दें, जिस तरह के जिलाधिकारी इंद्र विक्रम सिंह ने पहले बूस्टर डोज का शुभारंभ किया, पहले डोज लगवाया, उसके बाद जिलाधिकारी सारे लोगों को, जो भी एक कलेक्टर सभागार में जितने मीटिंग में सारे अधिकारी, मीडिया, प्रेस वार्ता किए, सारे लोग उत्साहित और जिले के जितने भी जनपदवासियों को सबको वैक्सीन लगवाने की अपील की।
जी जी अखिलेश, 60 साल से ऊपर के लोगों को भी वैक्सीनेशन की बूस्टर डोज आज से मिलना शुरू हो गई है, तो आज कितना उत्साह देखने को मिला लोगों में?
जैसे आपको बता दें, जिस तरह की फ्रंट लाइन वर्कर्स और 60 साल से ऊपर बुजुर्गों के लिए एक ये कवच के समान होगा, जैसे प्रिकॉशन डोज के रूप में देखा जा सकता है।
बिल्कुल
जैसे जो भी फ्रंट लाइन वर्कर्स होंगे उनके लिए ये कवच के रूप में कार्य करेगा। कहीं भी किसी कार्य के लिए जिस तरह के जैसे वेरिएंट आए थे, ये एक निष्क्रिय हो जाएगा और जान का खतरा इस डोज थर्ड डोज लगने से नहीं रहेगा।
जी, तो आज कितने लोगों को बूस्टर डोज लगी है जिले में?
जिले में लगभग में 5000 से अधिक लोगों से 2 कैंप लगे हुए थे और 5 लोगों से अधिक ये बूस्टर डोज लगवाया।
जी, अगर बात करें बच्चों के वैक्सीनेशन की तो वो भी 3 तारीख से शुरू हो चुका है, तब तक कितने बच्चे वैक्सीनेट हो चुके हैं?
आपको बता दें, जैसे जिले में 75वें स्थान पे है वैक्सीन, लेकिन बच्चों के मामले पे 15 से और 18 वर्ष के में 5वें स्थान पे है बलिया जिला।
जी
बच्चे में काफी उत्साह देखा जा रहा है और एक तरह का ये मामला है कि जैसे विद्यालयों ने इसे जिस बच्चे का वैक्सीन हो चुका है उन्हीं को एंट्री दे रही है। इस वजह से जिले के 5वां स्थान पे आया है यह बलिया।
जी अखिलेश, अगर बात करें बाकी लोगों की, जो लोग अभी तक वैक्सीनेट नहीं हुए हैं, तो उनको कैसे जागरूक किया जा रहा है वैक्सीनेशन के लिए?
जिलाधिकारी अपना ऑडियो जारी करके मीडिया से और लोगों से, सामाजिक संस्थानों से ये अपील कर रहे हैं कि जिस लोगों को वैक्सीन नहीं हुआ है, निगरानी समिति तमाम ऐसे ब्लॉक स्तर तक भी टीम बनाकर और इसे वैक्सीन लगाने की और घर घर जाके लगाने की अपील की है।
जी
और यदि कोई छूट भी आता है तो उन्हें घर घर जाकर भी वैक्सीन लगाया जाएगा।
जी अखिलेश, जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, हम देख रहे हैं कि हर जिले से जो हमारे डॉक्टर्स हैं, स्वास्थ्यकर्मी है, सबसे ज्यादा वो संक्रमित हो रहे हैं, तो ऐसे में कितने डॉक्टर्स अभी तक बूस्टर डोज लगवा चुके हैं आज, और साथ ही कितने डॉक्टर्स बलिया में कोरोना से संक्रमित है इस वक्त?
आपको बता दें, बलिया में किसी डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी कोई संक्रमित नहीं है। बलिया में 46 एक्टिव केस हैं कोरोना के, लेकिन फ्रंट लाइन वर्कर्स जो भी है, नर्स हैं, सेना के जवान हैं, पुलिस के जवान हैं, सारे लोगों को बूस्टर डोज बहुत से जल्द, जैसे आज जिलाधिकारी ने यह बताया कि बहुत से फ्रंट वर्कर्स को चुनाव है और हम जितना से जल्द से जल्द सारे ये मामले बूस्टर डोज लगवा दिए जाएंगे।
जी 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 अखिलेश, बूस्टर डोज के लिए क्या अलग से कैंप लगाए गए हैं या फिर जहां पे वैक्सीनेशन चल रहा है वहीं पे दी जा रही है ये बूस्टर डोज भी?
नहीं, अब आज तो बलिया में 2 जगह बूस्टर कैंप लगे हुए थे, एक जिला कलेक्ट्रेट में लगा हुआ था और एक जिला चिकित्सालय में लगा हुआ था।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अखिलेश कुमार जुड़े थे बलिया से। 4 बजे की 4 बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।